नमस्कार सभी प्यारे विद्यार्थियों को, मैं कपिल चार स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार TOPTAK पर, जहां हम सभी लोग आपको टॉप तक पढ़ाएंगे और टॉप तक पहुंचाएंगे। भाई video की इस श्रृंखला में आज आपके लिए मैं लेकर आया हूं ज्योग्राफी से एक महत्वपूर्ण टॉपिक जो है आपका चट्टान। आज चट्टान जो है, चट्टान जिसको रॉक्स भी बोला जाता है, सेल भी आप लोग कहते हैं, प्रस्तर भी आप लोग कहते हैं। तो यहां पर चट्टानों की हम लोग बात करने वाले हैं। चट्टानों से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा तो वो हंड्रेड परसेंट आपके नोट्स में होगा। तो फटाफट से यहां पर देखते हैं। सबसे पहले चट्टान की अगर मैं बात करूं तो चट्टान के रॉक्स के बारे में आपको सबसे पहले यह जानना पड़ेगा कि भैया चट्टान कहा किसे जाता है। तो आप याद रखिएगा कि विभिन्न खनिजों का समूह जो होता है उसी को चट्टान कहा जाता है। मतलब क्या हुआ कि जब कई प्रकार के खनिज आपस में मिलते हैं, मिनरल्स आपस में मिलते हैं, तो उनके मिलने से चट्टान का निर्माण होता है। अब आपको एक और चीज याद रखना है कि अगर मैं खनिज की बात करूं तो खनिजों का निर्माण किस प्रकार से होता है, तो आपको याद रखना है कि कई सारे तत्व जब आपस में मिलते हैं, एलिमेंट्स आपस में मिलते हैं, तो उनके मिलने से क्या बनता है, खनिज बनता है। और तत्वों का निर्माण कैसे होता है, तो आपको याद रखना है तत्व का निर्माण जो होता है ये परमाणुओं से मिलकर होता है, एटम से मिलकर होता है। और परमाणु की अगर हम बात करें तो आपको पता है इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मिलने से परमाणु का निर्माण होता है, एटम का निर्माण होता है। परमाणुओं के मिलने से तत्व का निर्माण होता है, एलिमेंट्स का निर्माण होता है, और तत्वों से मिलकर आपके बनते हैं खनिज या मिनरल्स। और जब आप खनिजों को आपस में मिलाते हैं या खनिज जब आपस में मिलते हैं, ग्रुप ऑफ मिनरल्स जो होता है वो मिलकर आपका क्या बना देता है, चट्टान बना देता है, है ना। तो सिंपल भाषा में अगर आपसे पूछा जाए कि चट्टान क्या है तो आप बताइएगा कि विभिन्न खनिजों का समूह जो होता है, ग्रुप ऑफ मिनरल्स जो होता है, उसी को आप चट्टान कहते हैं। आमतौर पर यह मानकर चलिएगा भाई, प्रमुख रूप से आपके छह खनिज होते हैं। प्रमुख रूप से छह खनिज ऐसे हैं जो आपके चट्टानों में मुख्य रूप से पाए जाते हैं। यहां पर एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है जो आपके लिए होमवर्क रहने वाला है। मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर बताइएगा कि चट्टानों का अध्ययन किस विज्ञान में किया जाता है। ठीक है, आपको ये कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है कि चट्टानों का अध्ययन किस विज्ञान में किया जाता है। ये आपको जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में जाकर देना है। आगे की तरफ चलते हैं। चट्टानों में पाई जाने वाली प्रमुख छह खनिज, ठीक है, प्रमुख रूप से कौन-कौन सी खनिज पाई जाती हैं, इनके नाम आपको याद रखने हैं। सबसे पहले याद रखिएगा फेल्सपार, इसके अलावा क्वार्ट्ज, इसके अलावा पायरोक्सिन, इसके अलावा एम्फीबोल्स, अभ्रक और ओलिविन। अभ्रक को ही क्या बोला जाता है, माइका बोला जाता है।
ठीक है, आपसे पूछा जा सकता है, क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि चट्टानों में मुख्य रूप से पाई जाने वाली खनिज कौन-कौन सी हैं, तो आपको याद रखना है फेल्सपार, क्वार्ट्ज, पायरोक्सिन, एम्फीबोल्स, माइका और ओलिविन जो है ये मुख्य रूप से आपके चट्टानों में पाई जाने वाली खनिज होती हैं। इसके बाद आगे की मैं बात करूं तो पृथ्वी के क्रस्ट में, ठीक है, पृथ्वी के क्रस्ट में पाए जाने वाले सर्वाधिक मात्रा वाले तत्व आपसे पूछे जा सकते हैं। आपको याद होगा अगर मैं आपके पृथ्वी के धरातल की बात करूं, पृथ्वी के धरातल की बात करूं तो इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। इसमें सबसे ऊपर वाला भाग जो होता है इसे कहा जाता है क्रस्ट, बीच वाला भाग, भाग है इसको आप लोग मेंटल के नाम से बुलाते हो, और सबसे लास्ट यानी कि अंदर वाला भाग जो है इसे कोर कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि पृथ्वी के धरातल को कितने भागों में बांटा जाता है तो तीन भागों में बांटा जाता है, क्रस्ट, मेंटल और कोर। तो यहां पर क्रस्ट की हम लोग बात कर रहे हैं कि आपके क्रस्ट में कौन-कौन से चार तत्व सबसे ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। कई बार आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है कि क्रस्ट में सर्वाधिक मात्रा पा-, में पाया जाने वाला तत्व कौन सा होता है, तो आपको याद रखना है सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है ऑक्सीजन, जो कितना होता है 46.8%। दूसरे नंबर पर होता है सिलिकॉन 27.7%, तीसरे नंबर पर है एल्युमिनियम 13%, और लोहे की बात करें, फेरस की अगर हम बात करें तो इसकी मात्रा लगभग 5% होती है, है ना। तो पृथ्वी के क्रस्ट में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है ऑक्सीजन, उससे कम पाया जाता है सिलिकॉन, उससे कम में है एल्युमिनियम, और सब इससे चौथे नंबर पर जो आएगा वो होगा आपका लोहा या फेरस। इनकी परसेंटेज भी पूछी जा सकती है, परसेंटेज को भी अच्छे से याद रखेगा। अब बात यह आती है भाई कि चट्टानों के वर्गीकरण की बात करें, चट्टानों के वर्गीकरण की बात करें, क्लासिफिकेशन ऑफ रॉक्स की बात करते हैं, ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ रॉक्स की हम लोग यहां पर बात करते हैं। तो आपकी चट्टानें होती कितने प्रकार की हैं, तो चट्टानें मुख्य रूप से तीन प्रकार की होती हैं। सबसे पहली चट्टान होती है, इन्हें कहा जाता है आग्नेय चट्टान या igneous रॉक्स। दूसरी होती है, इन्हें कहा जाता है अवसादी चट्टान, sedimentary रॉक्स। और तीसरी जो है इसको कहा जाता है कायांतरित या रूपांतरित चट्टान, metamorphic रॉक्स। ठीक है, यहां पर आपको याद रखना है आग्नेय चट्टान जो है वो फिर से दो भागों में बढ़ जाती है, है ना, उत्पत्ति के आधार पर, जिसे हम कहेंगे on the basis of, on the basis of origin, और दूसरा जो है वो हो जाएगा on the basis of, on the basis of chemical structure.
केमिकल स्ट्रक्चर, ठीक है। आपको याद रखना है कि आपकी आग्नेय चट्टान दो भागों में बढ़ जाती हैं, एक होता है उत्पत्ति के आधार पर और एक होता है रासायनिक संरचना के आधार पर। उत्पत्ति के आधार पर अगर मैं बात करता हूं तो आपको याद रखना है उत्पत्ति के आधार पर आग्नेय चट्टानें दो भागों में बढ़ती हैं। एक होती है आंतरिक चट्टान या अंतर्वेधी चट्टान, जिसे अंग्रेजी में इंट्रूसिव रॉक्स कहा जाता है, और दूसरी होती है बाह्य, जिनको एक्सट्रूसिव कहा जाता है, है ना। आपको याद रखना है कि आपकी उत्पत्ति के आधार पर आग्नेय चट्टानें दो भागों में बंटती हैं, एक होती है अंतर्वेधी या फिर आंतरिक चट्टान और एक होती है बहिर्वेधी या फिर बाह्य चट्टान। इंट्रूसिव और एक्सट्रूसिव अंतर क्या होता है? यदि आग्नेय चट्टान, आंतरिक का मतलब है यदि आग्नेय चट्टान आपके धरातल से नीचे की ओर पाई जा रही हैं, धरातल से नीचे की ओर जो चट्टानें पाई जाती हैं उनको आंतरिक या अंतर्वेधी या इंट्रूसिव igneous रॉक्स कहा जाता है। और ऐसी चट्टानें, ऐसी आग्नेय चट्टानें जो धरातल से ऊपर पाई जाएंगी उनको बाह्य या बहिर्वेदी या intrusive, extrusive, extrusive igneous rocks के नाम से जाना जाएगा। इसके अलावा आपको याद रखना है आंतरिक आपकी आग्नेय चट्टानें जो होती हैं, इंट्रूसिव igneous रॉक्स जो होती हैं, ये भी दो भागों में बढ़ जाती हैं, एक होती है पातालीय और एक होती है मध्यवर्ती। पातालीय जिसको कहा जाता है प्लूटोनिक और मध्यवर्ती जिसको कहा जाता है हाइपोबाइसल। ठीक है भाई, इन दोनों में अंतर क्या है? तो पातालीय चट्टान कौन सी होती है, पातालीय आग्नेय चट्टान कौन सी होती है? तो ऐसी आग्नेय चट्टानें जो पृथ्वी के धरातल में अधिक गहराई पर प्राप्त होती हैं उन चट्टानों को पातालीय आग्नेय चट्टान कहा जाता है, जैसे उदाहरण के तौर पर ग्रेनाइट। इसी प्रकार मध्यवर्ती की मैं बात करूं तो मध्यवर्ती आग्नेय चट्टान कौन सी होगी? तो आपको याद रखना है कि पातालीय आग्नेय चट्टान और धरातल यानी धरातल से नीचे लेकिन पातालीय चट्टानों से ऊपर आपके चट्टानों के मध्य जब मैग्मा या लावा जमा हो जाता है तो जमा होने के बाद वो विभिन्न प्रकार की संरचनाओं का निर्माण करता है, जिन चट्टानों को मध्यवर्ती आग्नेय चट्टान कहा जाता है। इसमें आप कई सारे नाम पढ़ते हो, इसमें आप नाम पढ़ते हो जैसे डाइक है, इसके अलावा इसमें नाम पढ़ते हो आप सेल, इसके अलावा आप नाम पढ़ते हो लेपोलिथ, लेपोलिथ, इसके अलावा आप नाम पढ़ते हो बैथोलिथ। ये सभी जो है ये किस प्रकार की चट्टानें होती हैं? तो आपको याद रखना है ये आपकी मध्यवर्ती आग्नेय चट्टान होती हैं। इनका निर्माण कैसे होता है? तो आपको याद रखना है कि पातालीय आग्नेय चट्टानों से ऊपर और धरातल से नीचे चट्टानों के बीच में मैग्मा या लावा के इकट्ठा होकर ठंडा होने से जिन चट्टानों का निर्माण होता है उन्हीं चट्टानों को मध्यवर्ती आग्नेय चट्टान के नाम से जाना जाता है। उदाहरण के तौर पर मैंने आपको बता दिया, जैसे डाइक है, सिल है, लैपोलिथ है, लेकोलिथ है, बैथोलिथ है, ये सभी चट्टानें आपकी मध्यवर्ती चट्टान या मध्यवर्ती आग्नेय चट्टान कहलाती हैं। इसी प्रकार रासायनिक संरचना के आधार पर अगर मैं बात करूं तो रासायनिक संरचना के आधार पर आपकी आग्नेय चट्टानों को दो भागों में बांटा जाता है। एक होती है अम्लीय, जिनको एसिडिक कह देते हैं हम लोग, एसिडिक रॉक्स, और एक होती है क्षारीय, जिन्हें बेसिक रॉक्स के नाम से जाना जाता है। मतलब यदि मैग्मा या लावा का प्रकार अम्लीय प्रकार का होता है तो वहां पर आपके अम्लीय आग्नेय चट्टान का निर्माण होगा, और यदि मैग्मा या लावे का प्रकार क्षारीय प्रकार का है तो वहां पर क्षारीय आग्नेय चट्टान का निर्माण होगा। अब आप कहेंगे सर यह कैसे पता लगेगा कि मैग्मा या लावा का प्रकार जो है वो अम्लीय है या क्षारीय है? तो आपको याद रखना है कि ऐसा मैग्मा, ऐसा लावा जिसमें सिलिका की मात्रा अधिक पाई जाती है वो अम्लीय लावा कहलाता है, और ऐसा लावा जिसमें सिलिका की मात्रा कम पाई जाती है उसे क्षारीय लावा के रूप में जाना जाता है। मेरे हिसाब से क्लियर होगा सभी को। आगे की तरफ चलते हैं, अवसादी चट्टानों की बात करते हैं, sedimentary रॉक्स। ठीक है, आग्नेय चट्टानों की हमने बात करी, आग्नेय चट्टानों का निर्माण कैसे होता था तो मैंने आपको बताया मैग्मा या लावा के ठंडा होने से जिन चट्टानों का निर्माण होता है उन्हें आग्नेय चट्टान कहा जाता है। अब अवसादी चट्टानों का निर्माण कैसे होता है तो आपको याद रखना है कि आग्नेय चट्टानों में अपक्षय और अपरदन की प्रक्रिया के कारण, इरोजन के कारण, जब आग्नेय चट्टानें टूट फूट जाती हैं, आग्नेय चट्टानों के कण जो है जो अलग अलग हो जाते हैं, तो उन कणों के किसी दूसरे स्थान पर स्थानांतरित होकर इकट्ठा होने से जिस चट्टान का निर्माण होता है उसे अवसादी चट्टान कहा जाता है। ठीक है, और भैया आग्नेय चट्टानों में अपक्षय अपरदन किसके द्वारा किया जाता है? जैसे जल के द्वारा। जल के द्वारा आग्नेय चट्टानों को काट काट कर उनका जो टूटा फूटा भाग होता है उसे किसी दूसरे स्थान पर ले आकर इकट्ठा कर दिया जाता है, और उससे जो चट्टान का निर्माण होगा वो आपकी कौन सी चट्टान होगी? अवसादी चट्टान, sedimentary रॉक्स होगी। अवसादी चट्टानें भी तीन प्रकार की हो सकती हैं, यानी कि निर्जैव जिसको इनऑर्गेनिक कहेंगे आप, इनऑर्गेनिक, जैविक जिनको ऑर्गेनिक कहेंगे आप, और रासायनिक क्रियायुक्त यानी कि केमिकल, केमिकल रिएक्शन के कारण बनने वाली चट्टानें। ठीक है, और इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक का मतलब क्या होता है? यदि आपके चट्टान में कार्बन की मात्रा पाई जा रही है तो जैविक चट्टान का निर्माण होगा, और यदि कार्बन की मात्रा नहीं पाई जा रही है तो वहां पर निर्जैव या अजैविक चट्टान का निर्माण होगा। इसके अलावा कायांतरित चट्टानों की बात करें, metamorphic रॉक्स की बात करें, तो आपको याद रखना है कि आग्नेय और अवसादी चट्टानों पर जब लंबे समय तक टेम्परेचर और प्रेशर कार्य करता है, ताप और दाब की क्रिया के द्वारा जब आग्नेय और अवसादी चट्टानें अपना रूप परिवर्तित कर जाती हैं तो उन चट्टानों से बनने वाली चट्टान जो होती है वो क्या कहलाती है? metamorphic रॉक्स कहलाती हैं। यहां तक बात क्लियर होगी। चलिए अब चलते हैं आगे की तरफ।
अब चलते हैं आगे की तरफ। भाई यहां पर गौर कर लीजिएगा, आपको इस क्लास का पीडीएफ कहां पर प्रोवाइड होगा, तो उसके लिए आपको टॉप तक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। टॉप तक एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करोगे तो कुछ ऐसा परफॉर्मा आपके सामने खुलकर आएगा। यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा यूट्यूब पीडीएफ के नाम से, आपको एक ऑप्शन मिलेगा यूट्यूब पीडीएफ के नाम से, आपको इसे जाकर वहां पर डाउनलोड, इसे जाकर क्लिक करना है। जब आप इसे क्लिक करोगे तो वहां पर आपको यूट्यूब से रिलेटेड जितनी भी video है उनकी पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगी। ठीक है भाई, इसके अलावा आगे की तरफ चलते हैं, आग्नेय चट्टानों की विशेषता की बात कर लेते हैं, है ना। आग्नेय चट्टानों के करेक्टरिस्टिक्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहली चीज, ये प्राथमिक चट्टानें कहलाती हैं, इन्हें प्राथमिक सेल या प्राथमिक चट्टानें भी कहा जाता है, प्राइमरी रॉक्स भी कहा जाता है। कारण क्या है? क्योंकि इन चट्टानों का निर्माण सबसे पहले होता है, इसीलिए इन्हें प्राथमिक चट्टान भी कहते हैं और इन्हें पैतृक चट्टान भी कहा जाता है, जिन्हें पैटर्नल रॉक्स कहा जाता है। ठीक है, इन्हें पैटर्नल रॉक्स भी कहा जाता है क्योंकि अन्य चट्टानों के निर्माण में इनकी भूमिका होती है, तो इसी वजह से इनको क्या कहा गया है, पैटर्नल रॉक्स कहा गया है। इसके अलावा ये चट्टानें रवेदार होती हैं, इनके अंदर क्रिस्टल्स पाए जाते हैं, रवे पाए जाते हैं, परत विहीन होती हैं, लेयर्स इनके अंदर नहीं पाई जाती। परत को क्या बोलते हैं, लेयर बोलते हैं। लेयर्स इनके अंदर नहीं पाई जाती और कठोर चट्टानें होती हैं। कैसी होती है? कठोर चट्टानें होती है, सॉलिड चट्टानें होती हैं। इसके अलावा इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा, इन चट्टानों में जीवाश्म, जीवाश्म मतलब फॉसिल्स, मतलब क्या हुआ कि जीव जंतुओं का बचा कुचा भाग, है ना, जीव जंतुओं पेड़ पौधों का जो बचा कुचा भाग होता है उसे क्या कहा जाता है, जीवाश्म कहा जाता है। इनमें आपके जीवाश्म नहीं पाए जाते, है ना, या आपके जैविक खनिज जो होते हैं जैसे कोयला वगैरह या फिर रासायनिक जो आपके तेल वगैरह होता है या डीजल वगैरह, पेट्रोल वगैरह, ये सभी चीजें आग्नेय चट्टानों में प्राप्त नहीं होती। आग्नेय चट्टानों में कौन सी धातुएं प्राप्त होंगी, तो आपको याद रखना है यहां पर धातु खनिज प्राप्त होता है। आग्नेय चट्टानों में धातु खनिज प्राप्त होता है, लेकिन आपको याद रखना है इन चट्टानों में संसाधन खनिज रिसोर्सेज मिनरल्स प्राप्त नहीं होते। ठीक है, इसके अलावा उदाहरण के तौर पर याद रखिएगा ग्रेनाइट है, बेसाल्ट है, डायोराइट है, गैब्रो है, पिचस्टोन, प्यूमिस, ये सभी आग्नेय चट्टानों के उदाहरण हैं। आगे की तरफ चलते हैं, अवसादी चट्टानों की बात करते हैं, है ना, character, characteristics of sedimentary rocks की बात करते हैं। इन चट्टानों को द्वितीयक चट्टान कहते हैं, सेकेंडरी रॉक्स भी कहा जाता है। ये परतदार होती हैं, लेयर्स पाई जाती हैं और इसके अलावा इन्हें तलछट चट्टान के नाम से भी जाना जाता है। इस संपूर्ण भूपृष्ठ का लगभग 75% भाग जो है इन्हीं चट्टानों से बना है, जबकि क्रस्ट के निर्माण में इनका योगदान केवल 5% है। ये चीज भी याद रखेगा। इसके अलावा ये चट्टानें मुलायम होती हैं, अपेक्षाकृत रूप से आग्नेय चट्टानों की अपेक्षा ये चट्टानें कैसी होती हैं, मुलायम होती हैं। इनमें जीवाश्म पाए जाते हैं और क्योंकि जीवाश्म पाए जाते हैं इसीलिए आपके संसाधन खनिज इन्हीं चट्टानों में प्राप्त होते हैं। संसाधन खनिज जैसे आपका कोयला हो गया, जैसे आपका पेट्रोल हो गया या आपका खनिज तेल हो गया, तो ये सब जो आपको प्राप्त होगा ये आपको किन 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 चट्टानों में प्राप्त होगा, तो आपको याद रखना है ये आपको अवसादी चट्टानों में प्राप्त होगा। उदाहरण के तौर पर कोयला, बालू पत्थर, चूना पत्थर, प्रवाल, खड़िया, जिप्सम, सेंधा नमक आदि। ठीक है, यहां पर आपको याद रखना है कोयला, इसके अलावा आपको याद रखना है सैंडस्टोन, सैंडस्टोन, इसके अलावा आपको याद रखना है लाइमस्टोन, लाइमस्टोन, इसके अलावा आपको याद रखना है कोरल, इसके अलावा चाक, ठीक है, इसके अलावा जिप्सम और इसके अलावा रॉक सॉल्ट। ये सब जो है ये किन चट्टानों के उदाहरण है, तो आपको याद रखना है ये सब अवसादी चट्टानों के उदाहरण है। क्लियर होगा सबको? चलिए आगे की तरफ चलते हैं, कायांतरित चट्टानों की विशेषता की बात करते हैं। इनका निर्माण कैसे होता है? ताप और दाब की क्रिया के द्वारा आग्नेय और अवसादी चट्टानों के रूप परिवर्तन के कारण, जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। इन चट्टानों में कठोरता सर्वाधिक पाई जाती है। याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए कि आग्नेय, अवसादी और कायांतरित चट्टानों में सबसे चट्टानों में कठोर चट्टानें कौन सी होती हैं, तो आग्नेय चट्टान होती है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि चट्टानों में सर्वाधिक कठोरता किन चट्टानों में पाई जाएगी, तो कायांतरित चट्टानों में सर्वाधिक कठोरता पाई जाती है। यहां पर एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, एक तरफ आपको मुख्य चट्टान का नाम देता है, दूसरी तरफ उसका बदला हुआ रूप या कायांतरित चट्टान आपसे पूछता है। तो यहां पर जो इंपोर्टेंट आपके लिए हो सकते हैं वो मैंने यहां पे इकट्ठा किए हैं, देख लीजिए। ग्रेनाइट आपको पता है आग्नेय चट्टान का रूप था, ग्रेनाइट बदल जाता है किसमें? नीस में। बेसाल्ट बदलता है एम्फीबोलाइट में, सेल बदलता है स्लेट में, चूना पत्थर यानी लाइमस्टोन है ना, चूना पत्थर बदलता है संगमरमर में, बालू पत्थर यानी सैंडस्टोन ये बदलता है किसमें? क्वार्टजाइट में। इसके अलावा आपको याद रखना है कोयला, ये बदलता है ग्रेफाइट में, ग्रेफाइट बदलता है हीरे में, और फिर ये बदलता है फुलरीन में। गैब्रो से बनता है सरपेंटाइन, और फाइलाइट बदल जाता है किसमें? सिस्ट में। ठीक है, ये आपका चट्टान चैप्टर कंप्लीट है। चट्टान से कोई भी क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा वो आपके नोट्स में होगा। video अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले video में नई इंफॉर्मेशन के साथ मैं दोबारा आपसे मुलाकात करूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।